Hello dear students, good evening all of you. बच्चे लोग, जो बच्चे नेतरहाट विद्यालय के तर्ज पर और इंदिरा गांधी आवासीय विद्यालय का फॉर्म फिलअप कर लिए थे और जो बच्चे का फॉर्म फिलअप नहीं हो पाया था किसी कारणवश, हो सकता है कि वो डीडी नहीं बना पाया, आप तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाई, या फिर मान के चले कि आपका ग्रीष्मावकाश चल रहा था, गर्मी का छुट्टी चल रही थी, जिसकी वजह से विद्यालय बंद थे और विद्यालय बंद थे तो आपने प्रिंसिपल के पास से साइन नहीं करवा पाए। तो इस चीज़ को देखते हुए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने आपकी जो एग्ज़ाम का डेट था, मतलब एग्ज़ाम का डेट से पहले हम बात करेंगे कि इसका जो फॉर्म का डेट है वो आपका विस्तारित किया गया है, डेट को बढ़ाया गया है। और ये डेट आपका कब तक बढ़ाया गया है इस चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। विज्ञप्ति आई हुई है आपका झारखंड अधिविद्य परिषद के द्वारा। आप इस विज्ञप्ति में देखेंगे कि विज्ञप्ति संख्या जो अट्ठाईस दो हज़ार तेईस के द्वारा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार द्वारा नेतरहाट विद्यालय के तर्ज पर संथाल परगना प्रमंडल एवं कोल्हान प्रमंडल में संचालित आवासीय विद्यालय तथा इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय हजारीबाग के सत्र 2023-24 में कक्षा छः में नामांकन हेतु प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा तथा विज्ञप्ति संख्या सत्ताईस दो हज़ार तेईस द्वारा मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2023 से संबंधित परीक्षा आवेदन प्रपत्र ऑनलाइन क्रमशः पाँच छः दो हज़ार तेईस तथा नौ छः दो हज़ार तेईस तक आमंत्रित किया गया था। जो डेट था डियर स्टूडेंट वो पाँच तक इसका जो हमारा हम बात करते हैं इस इस एग्ज़ाम का नेतरहाट विद्यालय के तर्ज पर जो विद्यालय है उसका जो लास्ट डेट था वो पाँच जून को था, ठीक है। अब ये क्या हुआ, इस जो ये अंतिम तिथि थी, विद्यालयों में चल रहे ग्रीष्मावकाश व गतिपय अनुरोध पत्र प्राप्त होने के कारण परीक्षा आवेदन प्रपत्र जमा करने की तिथि निम्न रूप से विस्तारित करने का निर्णय लिया गया है। अब देखो ये पाँच छः दो हज़ार तेईस का डेट को बढ़ा करके डियर स्टूडेंट्स अब क्या डेट बन गया है। अब यहाँ पे जो डेट है वो आपका ऑनलाइन परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरने की जो विस्तारित तिथि है वो आप अब आपका पाँच छः दो हज़ार तेईस हो गया, पंद्रह छः मतलब पंद्रह जून। आज आपका दस तारीख है, दस जून है डेट, है ना। आपको यही आप पंद्रह तक फॉर्म भर सकते हैं, पाँच दिन और आपको एक्सटेंड मिल गया है, मतलब पाँच तारीख से अगर काउंट करें तो आपको दस दिन का एक्सटेंशन मिला था। उसके बाद आप जो इस एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेकर के विद्यालय प्रधान से अभी प्रमाणित कराइए, जो भी आपके प्रधानाध्यापक हैं, प्रिंसिपल है, उनके पास जाइए और ये सत्रह छः तक आप उसको साइन करवा करके आप इसको शुल्क सहित, है ना, ओबीसी के लिए दो सौ रुपया है, मतलब एस टी एस सी के लिए सौ रुपया, बाकी कैटेगरी के लिए आपका दो सौ रुपया है। तो ये आप प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी या फिर जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जमा करने की तिथि आपका सत्रह तक है, मतलब आप, आप इसको जितना जल्दी करवा सकते हैं आपके लिए फ़ायदा है, सत्रह तक लास्ट डेट है।
अंतिम तिथि में सब कुछ ना करें, मैं आपको यही कहना चाहूँगा। प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी कार्यालय द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में शुल्क सहित आवेदन पत्र जमा करें। यहाँ के बाद आपका काम नहीं है, आपको वो वो ऑफिस काम करेंगे अठारह छः से, फिर उन्नीस आपका इस आपका ये डेट नहीं है। तो मेन ये आपको ध्यान देना है कि पंद्रह तक आपका डेट बढ़ गया है, लेकिन सेवनटीन तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फिलअप करना आपको पंद्रह तक ही है, बाकी आप प्रिंट आउट लेकर के सेवनटीन तक वहाँ जमा कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ये इसका हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, जो बच्चे फॉर्म फिलअप नहीं कर पाए हैं, आपके रिलेशन में या कोई जानने वाले हैं, तो उनको आप ज़रूर इन्फॉर्म कीजिए। और अगर आप इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो Rapid Academy आपको भरपूर मदद कर रही है, आपको पूरी कोशिश कर रही है कि आपकी एग्ज़ाम की तैयारी हो जाए जितना ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबल है। लेकिन एग्ज़ाम की डेट के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा गया है, तो कृपया आप ये ना सोचें कि एग्ज़ाम की डेट भी बढ़ी है। आपके एग्ज़ाम का डेट वही रहेगा, जैसे कि आपका 25 जून को होना है तो आप वही रहेगा, कोई चेंज नहीं यहाँ पे। अगर कोई नोटिफिकेशन आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा। चलिए ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में डियर स्टूडेंट्स। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।